हेलो फ्रेंड्स आर्तिस पंजाबी किचन में आपका स्वागत है आज मैं आपके साथ वेज नूडल्स की रस्पी शेयर करने जा रही हूं जो कि बुर्कु स्ट्रीट स्टाइल है और बहुत ही क्विगन ईजी रस्पी है हरको ही ट्राइ कर सकता है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ में देए बल बटन को दुबाना ना भूले ताकि मेरे सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके थांक्यू आज बनाते हैं वेज नूडल्स जिस यह हमने गाजर ली अचैनल को भी जूलियंश में काट लिया है और यह कैबच और यह कुछ स्प्रिंग जूनियं के ग्रीन भाट्स और मैंने ओल लिया है वेजेबल को फ्राय करने के लिए और हमने विनेगर लिया है विनेगर हम 1 टीस्पून यूज करेंगे यह सोया सॉस स्वाइब काली मिज़ पाउडर, अब लिए स्वाइब तूने लिए नूडल्स लिए पानी नूडल्स लिए लिए फ्रेंगे अब नूडल्स को बॉइल कर लेंगे पानी में पहले से 1 लीटर पानी बॉल करने के लिए रख दिया था अब इस बॉल वाटर में हम एक टिब स्पून डालेंगे और इसमें नूडल लिये थे एज़िटिस हम इसमें डाल देंगे और यह बॉल होने के बाद अपने आपी खुल जाएंगे इसको हम 2-3 मिनिट के ल अब हम इसको तीन मिनिट के लिए पकने देते हैं एक बार हम नूडल्स को देख लेते हैं हम फोक के उल्टे वाले हिससे से इसको ऐसे मिक्स करेंगे इससे यह तूटेंगे नहीं और हमको पता भी चल जाएगा कि यह अच्छे से देखो खुल गए अब और यह बिल्कुल अब हम इसको थोड़ा सा ओर पकाएंगे फिर हम इसको ड्रें कर लेंगे देखिए नूडल्स अब हमारे अच्छे से पक चुके हैं अब हम इसको किसी भी चन्नी में चान लेंगे और थंडे पानी से धोलेंगे यह नूडल्स हमने चान लिये हैं अब हम इस पे थोड़ा सा ओयल डाल देंगे और ऐसे हाथ की मज़द से इसको मिक्स कर देंगे ओयल को ताकि यह अपस में चिपके नहीं पैन को मैंने हीट कर लिया अच्छे से इसमें अब हम तीन से चाह टिबल स्पून ओयल डालेंगे आनियन को हम थोड़ा सा स्टाइ कर लेंगे इसको बिल्कुल भी गोल्डन नहीं करना है वेजिटेबल्स को ज्यादा पकाना नहीं है इसको सिरफ टांस्पर होने तक पकाना है चाइनिस में वेजिटेबल्स थोड़ी खची-कची अच्छी लगती है एक मिनट तक इसको आजे डाल देंगे और यह कैबिज आप अपने साब से कमजादा कर सकते हैं और यह ग्रीं चिली आप इसमें किमना मिर्स रेड और यहलो वाली भी डाल सकते हैं मैंने ग्रीन मली डाली है सब्गियों को हम एक दो मिनट के लिए सोटे करेंगे वेजिटेबल हमारी सोटे हो चुकी है अब हम इसमें सॉल डालेंगे सॉल्ट अब अपने टेस के वाडिंग डाल सकते हैं में हादा टी अब हम नूडल्स पैन में डाल देंगे दो टेबल स्पून में प्रया सोट डालेंगे अब तिंच अब वेनेगर एक टेबल स्पून ही डालें अब हम नूडल्स को मिक्स कर जेंगे अब हम इस पर थोड़े से स्प्रिंग अनियन्स टालेंगे थोड़े से मैं रख लूँगे गानिशिं के लिए यह आपकी वैज नूडल्स बर्कुर रेडी हैं आप इसकी अब प्लेटिंग सकते हैं लीचे आपयरे नूडल्स बिलकुर रेडी हैं